नमस्कार, स्वागत है आपका बात बेबाक में। आपके साथ मैं हूं अभिषेक कात्यायन। बात करेंगे आज बिहार में पश्चिम बंगाल के इफेक्ट की। पश्चिम बंगाल में जो कुछ भी पिछले कुछ महीनों में हो रहा है, या फिर ये कहें कि चुनाव के पहले जो हंगामा शुरू हुआ था वो अब तक जो जारी है, इसको लेकर बीजेपी तो पहले से ही सवाल उठाते रही है। अब JDU ने भी इस पर हमला बोला है। JDU ने कहा है कि ममता बनर्जी के शासन में पश्चिम बंगाल के हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं और JDU ने इस पर बहुत आक्रामक रुख दिखाते हुए यह कहा कि ममता दीदी जल्द से जल्द हालात को सुधारिए, क्योंकि जो इलाके हैं जहां पर हंगामा हो रहा है वो भारत का इलाका है, न कि कोई मिनी पाकिस्तान है जिसे आपने खुली छूट दे रखी है कि वहां पर बिहार और यूपी के लोगों को वहां से भगाया जाए। JDU ने रोहिंग्या को लेकर, रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े किए और कहा कि रोहिंग्या वहां से बिहार और यूपी के लोगों को अगर खदेड़ रहे हैं तो यह बड़ा सवाल इसलिए बन जाता है कि वो खुद दूसरी जगह से आकर वहां बसे हुए हैं और वो खुद को ऐसा समझते हैं कि जैसे उनका घर है और घर के लोगों को वहां से भगाने में लगे हुए हैं। लेकिन इस बीच विपक्ष को यह बात रास नहीं आई है। विपक्ष ने कहा है कि JDU की जो भाषा है वो बीजेपी से मिलती जुलती नजर आ रही है। बीजेपी जिस भाषा में बात करती है JDU उसी रास्ते पर चल पड़ी है। ऐसा लग रहा है कि सांप्रदायिकता, सांप्रदायिक माहौल को बिगाड़ने की कोशिश कर रही है JDU बीजेपी के साथ मिलकर। लेकिन बीजेपी ने बहुत ज्यादा कुछ नहीं कहा, लेकिन बीजेपी ने यह कहा कि बिल्कुल ये हमारा स्टैंड नहीं है या हमारी राय पर JDU नहीं चल रही है, JDU का अपना बयान है, JDU अपने तरीके से सोच रही है और जो लोग बीजेपी और JDU में दरार डालने की कोशिश कर रहे हैं उनको मुंह की खानी पड़ेगी। यानी इस मामले पर पश्चिम बंगाल को लेकर बीजेपी और JDU ने एक रुख दिखाया है। फिलहाल आप बयान जरा सुनिए, उसके बाद हम इस पर चर्चा करेंगे।
अब तो ये हाल हो गया है कि जो हमारे बिहार के लोग जो पिछले 50, 75, 100 वर्षों से बंगाल में बसे हुए हैं, जिनकी सारी संपत्ति, पूंजी सब कुछ बंगाल में है, जो बंगाली हैं, बिहारी भी कहना उनको बेकार होगा, उनको रोहिंग्या भगा रहे हैं साहब। हमारा देश हिंदुस्तान का अंग है, पश्चिम बंगाल या अब मिनी पाकिस्तान बन गया है।
ये तो भारतीय जनता पार्टी का विषय था, अब JDU वाले भी उसमें शामिल हो गए हैं। मिनी पाकिस्तान, मिनी हिंदुस्तान, पाकिस्तान जाओ पाकिस्तान भेज देंगे, ये सबसे जनता का रोटी कपड़ा और मकान, रोजगार, किसान, इसका समस्या का समाधान नहीं होगा।
अब इस तरह के शब्द का इस्तेमाल जनता दल यूनाइटेड की ओर से, नीतीश कुमार के पार्टी की ओर से हो रहा है, तो इस पर हमको आश्चर्य हो रहा है। भाई आप कैसे किसी को मिनी पाकिस्तान कह रहे हैं भाई? माने हमको ताज्जुब है, आश्चर्य है कि नीतीश कुमार इस तरह के बयान का समर्थन कैसे करेंगे।
जनता दल के बयान पर टिप्पणी करने की क्या आवश्यकता है? जनता दल के अपने जो विचार विचार रख रहे हैं और जो भ्रम पैदा करने की कोशिश की जा रही है कुछ लोगों के द्वारा, वो भ्रम का निवारण भी हो रहा है। पूरा एनडीए इंटैक्ट है, एकजुट है और उसमें कहीं कोई मतभेद नहीं है। मतभेद पैदा करने वाले को मुंह की खानी पड़ेगी।
तो खैर कुल मिलाकर ये स्थिति देखने को मिल रही है कि विपक्ष ये कह रहा है कि ये बीजेपी की भाषा है। शिवानंद तिवारी को हम सुन रहे थे, वो कह रहे हैं कि कैसे नीतीश कुमार इस तरह के बयानों का समर्थन कर सकते हैं। लेकिन बड़ा सवाल विपक्ष से जरूर हम इस चर्चा में यह पूछेंगे कि आखिर क्या वजह है कि अगर किसी प्रदेश के हालात बिगड़ रहे हैं और वहां पर अगर इस तरह की चिंताएं हैं तो क्या वहां हालात बिगड़ रहे हैं उस पर सवाल उठाना सिर्फ बीजेपी की जिम्मेदारी है या बीजेपी की भाषा कहना यह सही है? JDU क्या अपना स्टैंड नहीं ले सकती है? JDU को नहीं लग सकता है कि वहां हालात बिगड़ रहे हैं? अगर रोहिंग्या हमारे देश में आकर हमारे किसी क्षेत्र में अपना दबदबा बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो यह किसी भी पार्टी के लिए चिंता की बात होनी चाहिए। क्यों इसे सिर्फ बीजेपी से जोड़ा जाता है, यह बड़ा सवाल है। खैर हम चर्चा के लिए जो मेहमान जुड़े हैं उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ बीजेपी की तरफ से पार्टी के विधान पार्षद नवल किशोर यादव जी जुड़े हैं, जो अपनी बात रखेंगे, अपनी पार्टी का पक्ष रखेंगे। JDU की तरफ से जहां से बयान आया है, डॉक्टर सुनील हमारे साथ जुड़े हैं, पार्टी के प्रवक्ता, वो अपनी बात रखेंगे। और इसके अलावा माधव आनंद जी हैं, राष्ट्रीय महासचिव आरएलएसपी के प्रवक्ता हैं, वो हमारे साथ जुड़े हैं। आप सभी मेहमानों का स्वागत है। डॉक्टर सुनील, पहले तो आपसे प्रतिक्रिया जानना चाहेंगे, चूंकि एक बड़ी चिंता की बात पिछले कुछ महीनों में देखी जा रही है पश्चिम बंगाल के की बात, वहां हालात बिगड़ते जा रहे हैं, वहां लोगों को मारा जा रहा है, या फिर वहां के जो आ, हिंदू लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि उन्हें पूजा करने के लिए भी छूट नहीं दी जाती है। अभी कुछ दिनों पहले तस्वीरें भी आई थी कि वहां पर अगर जय श्री राम का नारा लग गया तो इस पर ममता बनर्जी भड़क गई और उन्होंने कहा कि चमड़ी उधेड़ दी जाएगी ऐसे लोगों की।
देखिए, निश्चित ही बड़ा ही चिंता का विषय है, क्योंकि लोकतंत्र में कहीं भी हिंसा का स्थान नहीं होता है। और जिस तरह से चुनाव पूर्व हिंसा हुए, चुनाव के बाद वहां हिंसा हो रहे हैं, वो निश्चित ही चिंता का विषय है। और कहीं ना कहीं वहां के मुख्यमंत्री जो ममता बनर्जी हैं, वो चुनावी हिंसा और अन्य हिंसाओं को रोकने में असमर्थ हैं, या उनका वो जो किस तरह के इल्जाम आ रहे हैं कि उनका कहीं ना कहीं उनके अपने जो पार्टी के लोगों को इतना वो कर दिए हैं कि पार्टी के लोग ही उनके हिंसा फैला रहे हैं, ये भी आरोप है।
जी। हम्म
तो हमें लगता है कि बड़ा चिंता का विषय है और अब ये समय आ गया है कि आप वो कुछ करके कुछ कुछ वहां पे किया जाए, क्योंकि केंद्र ने भी राज्यपाल से रिपोर्ट मांगे हैं।
हम्म हम्म
तो हमें बताएं कि जो बिहारी मूल के व्यक्ति लोग वहां पर वर्षों से हैं, जो वहां के वर्षों से उनके आइडेंटिफाई करते हैं बंगाल के लोगों से, उनके खिलाफ राजनीतिक मकसद से हिंसा फैलाना और सामाजिक और सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ करके ताकि आगामी विधानसभा में हमें राजनीतिक फायदा मिले, हमें लगता है कि ये ओछी राजनीति का परिचायक है।
हम्म हम्म जी बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री को मुख्य
इसमें इसमें एक और बड़ी बात यह है, इसमें बड़ी बात यह है कि जो कांग्रेस या आरजेडी आज कह रहे हैं कि नहीं वो ममता बनर्जी सही शासन वहां दे रही हैं, वो इसलिए क्योंकि इसमें बीजेपी का फैक्टर जुड़ा हुआ है, इसलिए उन्हें प्रॉब्लम है। लेकिन यही कांग्रेस कभी यह कहा करती थी कि वाकई उनके कार्यकर्ताओं को भी वहां मारा जा रहा था, यानी तृणमूल विरोधी जितने भी दल हैं उनके कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, इसमें कोई शक ही नहीं है।
अभिषेक जी, कार्यकर्ता या व्यक्ति या कोई भी जनता, कोई भी जिसकी हत्या होती है वो बड़ा ही एक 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 एक, एक गैर घोर संवेदना का विषय है।
हम्म
और हमें लगता है इसमें बीजेपी और टीएमसी की नजर से न देखें, पूरे जैसे कि वहां के राज्यपाल ने सर्वदलीय बैठक की है तो निश्चित ही हर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व अब इंटरफेयर करे और अपने अपने कार्यकर्ताओं को संयम में रखने की अपील करे ताकि पूरी तरह बंगाल में शांति बहाल हो सके।
जी। हम्म हम्म
क्योंकि देखिए, एक बार जब चुनाव हो जाते हैं, लोकसभा चुनाव हो गया, जिनके साथ जो होना था वो हो गए।
जी। हम्म हम्म
अब इस तरह के हताशा में टीएमसी के कार्यकर्ता के द्वारा इस तरह के हताशा में कार्य किए जा रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री ममता बनर्जी उसे नियंत्रण नहीं कर रही हैं या नहीं कर पा रही हैं, हमें लगता है उसका विषय नहीं है, भाजपा का विषय।
हम्म हम्म
जैसे कि माननीय प्रधानमंत्री ने जी, तो उन्होंने तो पहल कर दिया, उन्होंने कह दिया कि अब चुनाव चले गए, वो सवा सौ करोड़ भारतीय के प्रधानमंत्री हैं और पूरे विकास के कार्य हर व्यक्ति के लिए करेंगे।
हम्म
कहीं ना कहीं इसी तरह की मानसिकता और वक्तव्य माननीय मुख्यमंत्री
बिल्कुल, लेकिन लेकिन मुश्किल यह है ना कि पहल तो ममता बनर्जी ने भी कर दी, उन्होंने कह दिया है कि मैं तो इन्हें प्रधानमंत्री मानती ही नहीं, मैं नहीं मानती कि वो पश्चिम बंगाल के लिए प्रधानमंत्री हैं। अब यहां तो चिंता इस बात की है।
यही तो मैं यही तो मैं कह रहा हूं कि चिंता का विषय है कि चुनाव चले गए, अब माननीय मुख्यमंत्री जो ममता बनर्जी हैं वो एक संवैधानिक पद पे हैं, उनके लिए हर व्यक्ति उनका है और चुनाव खत्म हो गए, उनको वहां शांति बहाल करके पूरे हर व्यक्तियों को विश्वास में लेकर के एक विकास का काम करें।
हम्म बिल्कुल ठीक है। मा, माधव जी के पास चलते हैं, माधव जी से जरा जानते हैं।
और जो आगामी विधानसभा देख करके अगर इस तरह चुनावी हिंसा करेंगी तो जनता उन्हें माफ नहीं करेगी।
माधव जी, बिल्कुल, माधव जी, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण होता है कि अगर अगर किसी भी प्रदेश में, बिल्कुल किसी भी प्रदेश में हालात अगर बिगड़ते हैं, किसी भी प्रदेश में अगर हिंसा जैसी चीजें होती हैं, या हम कह रहे हैं रोहिंग्या का भी मुद्दा होता है, यह हर देशवासी से जुड़ा मुद्दा है।
जय श्री राम के नारे लगाने पर।
ऐसा क्यों विपक्ष करता है कि इस तरह के मुद्दों को यह कह देता है कि वो बीजेपी की भाषा बोल रहे हैं या बीजेपी के रंग में रंग गए हैं? ऐसा क्यों? क्या विपक्ष के लिए यह मुद्दा नहीं है?
देखिए, निश्चित रूप से अगर बिहार की अस्मिता की बात आएगी तो हम सब लोग साथ हैं, लेकिन आपको एक बात समझने की जरूरत हम सब लोगों को है कि आखिर वेस्ट बंगाल में जो भी वर्तमान स्थिति है, ये चुनाव के जब लोकसभा का चुनाव हो रहा था उस वक्त से ही हम लोग देख रहे हैं।
हम्म हम्म
अगर मान लीजिए कि किसी एक पार्टी की ही इन्वॉल्वमेंट है, ममता बनर्जी की अगर बात करें कि वही सब कुछ करवा रही हैं, तो क्या केंद्र सरकार अपनी सशक्त नहीं है? केंद्र सरकार तो प्रचंड बहुमत की सरकार है।
हम्म
किसने मना किया था आपको जो है सो कार्रवाई नहीं करने के लिए?
हम्म
किसने नहीं, जितनी भी संविधान में है आपके पास सारी शक्तियां आपके पास मौजूद है।
हम्म
देखिए, ये बीजेपी का जो एक ही लक्ष्य है कि वेस्ट बंगाल में अपनी सरकार बनाना है, वो पोलराइजेशन ऑफ वोट चाहती है। और मैं कहना चाहता हूं JDU के जो प्रवक्ता लोग हैं, JDU क्या, JDU पहले अपना स्टैंड क्लियर करे।
हम्म
एक तरफ वो प्रशांत किशोर को भेजते हैं कि ममता बनर्जी के साथ जाइए, रणनीति बनाइए, एक तरफ आरएसएस के एजेंडे और बीजेपी के एजेंडे पे जैसे खुद चलना चाहते हैं, खुद जो है सो डायलेमा में है कि मुझे क्या करना है नहीं करना है।
जी। हम्म
अरे आप इस समझिए कि रोहिंग्या मुसलमान की जो बात कर रहे हैं वो कितने प्रतिशत है।
आप यूएनओ का रिपोर्ट निकाल लीजिए कि वेस्ट बंगाल में कितने रोहिंग्या मुसलमान हैं। पहले आप रिपोर्ट निकालिए, जो आप कह रहे हैं कि वो मार के बिहार के लोगों को भगा रहे हैं।
हम्म।
अरे भाई, ममता बनर्जी सिर्फ जो है क्या मुसलमान के वोट बैंक से ही मुख्यमंत्री बनी हुई है?
लेकिन वो तस्वीरें हैं ना माधवानंद जी, वो तस्वीरें हैं कि ममता बनर्जी वहां पर यह कह रही हैं, जो जय श्री राम बोलता है उसे कह रही हैं कि ये बाहरी आदमी है।
उन नहीं नहीं अभिषेक जी, यहाँ रोहिंग्या, अभिषेक जी, रोहिंग्या मुसलमान की लोगों ने बोला कि उस, वो लोग जो है सो मार के भगा रहे हैं।
जय श्री राम इस हिंदुस्तान। हम्म
मैं कहता हूं रोहिंग्या मुसलमान कितने हैं वहां वेस्ट बंगाल में, यूएन का रिपोर्ट निकाल लीजिए, भारत सरकार के पास भी रिपोर्ट है, आपको पता चल जाएगा क्या मुट्ठी भर लोग वेस्ट बंगाल जैसे जो स्टेट है वहां वो हावी हो जाएंगे।
हम्म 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 क्योंकि वहां क्योंकि वहां की सरकार उनको सपोर्ट कर रही है ना, मुश्किल यह है।
सरकार देखिए देखिए यहां पोलराइजेशन ऑफ वोट का है, एक तरफ हिंदू मुसलमान को डिवाइड करने की कोशिश हो रही है।
मैं मैं उसे दो चीज से जोड़ रहा हूं माधव जी। एक बात देखिए, आपने कहा कि बीजेपी वहां सरकार बनाना चाहती है, मुझे लगता है हर पार्टी हर प्रदेश में चाहती है कि चुनाव जीत रहे हैं तो उसकी सरकार बने, इसमें आपत्ति क्यों?
सरकार बनावे, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक ढंग से बनावे, लेकिन ताली एक हाथ से नहीं। आपको अनुमान लगाना, मैं कह रहा हूं ना, अगर वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी ही सारी जिम्मेदारी वही है, सब कुछ करवाने वाली हैं जो कहा जा रहा है इन लोग के माध्यम से, तो केंद्र की सरकार चुप चुप बैठी हुई है।
हम्म
मैं कहता हूं आपके पास सारी शक्तियां हैं, आपने बहुत पहले भी बहुत सारा काम संविधान का जो नियम कानून है आपने उसका उपयोग किया था, आपको किसने रोका है? लेकिन इनको उससे मतलब नहीं है, इनको मतलब है पोलराइजेशन ऑफ वोट से दंगा करवाओ, ममता बनर्जी को जैसे हमेशा कटघरे में खड़ा करो और वहां जैसे विधानसभा चुनाव जीत के आओ।
चलिए, यानी वो मुद्दे को भुनाने की कोशिश है। जी चलिए ठीक है। नवल जी, नवल जी, क्या ये मुद्दे को भुनाने की कोशिश है? एक आरोप ये लग रहा है, जैसा कि अभी आपने सुना कि माधव जी भी कह रहे हैं कि बीजेपी से रिश्ते सुधारने के लिए JDU ने यह बयान जारी किया और यह कवायद है, क्योंकि एक तरफ प्रशांत किशोर को भेजा गया तो तुरंत डैमेज कंट्रोल भी कर दिया गया।
देखिए, फिर मैं कहता हूं थोड़ा कड़ा लगेगा। अब प्रतिपक्ष में इनकी पार्टी कहाँ है? कहाँ कुछ इनका विधायक सांसद है कि प्रतिपक्ष में है कि सवाल करेंगे? इनको सवाल खड़ा करने के लायक बिहार की जनता ने छोड़ा कहाँ है?
अरे बिहार का एक एक जनता प्रतिपक्ष है, सवाल करा कर सकता है, इतने अहंकारी मत बनिए नवल किशोर जी, इतने अहंकारी मत बनिए।
आप ओरिजिनल प्रतिपक्ष के लोगों को बुलाइए ना, प्रतिपक्ष के लोगों को बुलाइए। अब जिनकी पार्टियां नहीं है उनसे बहस करा रहे हैं कि हम लोग लड़ाई कर रहे हैं। अरे हम लोग लड़ाई करते तब यहाँ चालीस में उनचालीस जीते, हम लोग तो साथ थे, साथ हैं, साथ चलेंगे। और जहां तक ममता बनर्जी जी के
2015 का भी याद कीजिएगा, 2015 में कितने बीजेपी सीट पे विधानसभा में लड़ी थी और कितने पे आ गए।
पूरा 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 या पूरा याद है आप, आपको आपको मैं समझाता, आप थोड़ा धैर्य रखिए।
ये अहंकार ज्यादा दिन नहीं चलने वाला नवल किशोर जी। बिहार की एक एक जनता को, अवाम को सवाल पूछने का अधिकार है
आप
अच्छा, एक बार
सब।
इंटेलिजेंट आदमी हैं लेकिन थोड़ा धैर्य की कमी है।
एक बार एक बार सुन लेते हैं बात। जी
सुनिए, मैं कल भी कहा था कि आप लोगों को सुनने की आदत नहीं है, इसीलिए जनता ने एक भी वोट नहीं दिया।
जी जी नवल जी बताइए।
एक भी वोट नहीं दिया,
जब आप बोल रहे थे तो मैं सुन रहा था, जब मैं बोल रहा हूं तो आप सुनिए, थोड़ा धैर्य रखिए, बेहतर होगा।
एक भी वोट। नवल किशोर जी थोड़ा ज्ञान बढ़ा लीजिए, एक भी वोट नहीं कैसे दिया?
हम जानते हैं कि आप सब कुछ बोलिएगा, लेकिन थोड़ा धैर्य, जैसे जिस तरह हमने सुना उसी तरह मेरी बातों को भी जरा सुन लीजिए ना। हो सकता है आप सुंदर बोलते हैं, मैं गलत बोलता हूं, लेकिन बोलने का अधिकार तो मुझे भी है।
जी जी नवल जी आप अपनी जी।
मैं देखिए, जहां तक ममता बनर्जी जी का सवाल है और उनके स्टेट के ये जो आज जो हो रहे हैं, जो आतंक फैला हुआ है, हर बंगाल में रहने वाला बाहरी आदमी आतंकित है, भाग रहा है, सेफ्टी खोज रहा है, निसहाय बना हुआ है।
हम्म।
ये भारत के लोकतंत्र के लिए और संघीय ढांचा के लिए खतरनाक बात है। उस पर निश्चित रूप से सारी पार्टियों को नजर रखनी चाहिए। ये सवाल भारतीय जनता पार्टी और JDU का और कांग्रेस का नहीं है, देश के संविधान और देश के सीमा के सुरक्षा का सवाल है, कॉन्फिडेंस जीतने का सवाल है।
जी।
जिस अमेरिका ने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका लिखना पड़ा, उसको भारत के लोगों ने, हमारे पूर्वजों ने सिर्फ भारत लिख दिया और उसी में ये इतना बड़ा छतरी चल रहा है।
जी।
और हमको यह कहते हैं कि कहाँ इनको बहुमत की सरकार है, कहाँ इनको कुछ करने के लिए रोका है। आप नहीं रोके हैं, मैं यह कहता हूं, लेकिन आप भी जरा समझिए। हम चाहते नहीं हैं कि हमको कोई किसी तरह का, हम चाहते हैं कि लोकतांत्रिक ढांचा में सहमति और असहमति का अधिकार सबको है, लेकिन असहमति और सहमति में आपका सहमति मिले। आप जरा कहिए कि क्या करना चाहिए। अगर ममता बहन कंट्रोल नहीं करती हैं तो आपको यह बताना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी, JDU या रूलिंग पार्टी या इस देश के नेताओं को क्या करना चाहिए देश हित में सवा और जनता के हित में। क्या बंगाल में सिर्फ बंगाल के लोग रहेंगे, असम में सिर्फ असम के लोग रहेंगे, बिहार में सिर्फ बिहार के लोग रहेंगे, महाराष्ट्र में सिर्फ महाराष्ट्र के लोग रहेंगे, गुजरात में सिर्फ गुजरात के लोग रहेंगे? क्या यह संविधान का सवाल नहीं है? आज जो लोग संविधान के दुहाई देने वाले थे, दर दर की भाषण करते थे, संविधान खतरा में है, उनको इन मुद्दों पर जरूर सोचना चाहिए।
ठीक है, ठीक है। इसमें माधव माधव जी शायद आपको कुछ कहना चाह रहे हैं।
और यह कहीं हम यह नहीं कहते कि आप मेरे विचारों में आ जाइए।
नवल जी, माधव जी कुछ माधव जी कुछ कहना चाह रहे हैं,
नवल जी,
और जहां तक
कोई टिप्पणी करना चाह रहे हैं।
नवल जी,
JDU का सवाल है, JDU तो हमारे साथ है ही, हम तो एक भाषा बोलते हैं, एक तरह के काम करते हैं, एक तरह के विजन रखते हैं,
अरे वो कब पलटी मारेंगे आपको ही पता नहीं है, कब पलटी
अच्छा ठीक है,
तभी जनता हमारे साथ है।
मारेंगे उस पर मत जाइए। अभी जिस पे चर्चा करने के लिए नवल जी उस पे
अच्छा मा,
अरे देख,
चर्चा कर लीजिए।
माधव जी कुछ कह रहे हैं, सुन लीजिए जी।
नवल जी, नवल जी याद होगा कुछ वक्त पहले गुजरात में भी इस तरह की घटना घटी थी और उस समय बिहारियों को जैसे कितना मारा गया था और जैसे बस से जैसे लद लद के जैसे बिहार में आए थे। उस समय भी केंद्र में सरकार थी अपनी, आपकी सरकार थी, प्रदेश में भी अपनी सरकार थी। माननीय मुख्यमंत्री जी भी पंद्रह दिन तक चुप्पी साधे रहे थे और प्रधानमंत्री तो बयान तक नहीं दिए थे। और अभी जो आप वेस्ट बंगाल की बात कर रहे हैं, गुजरात की जो घटना उस समय थी, उस समय भी काश अगर आप यही बोले रहते तो मैं मान लेता कि मान लेता कि बिहार के लिए आप संघर्ष कर रहे हैं। सिर्फ राजनीति जो है सो वोट के लिए मत कीजिए। और जहां तक आपने कहा कि संवैधानिक संवैधानिक संस्थाओं का जितना दुरुपयोग आपने पांच साल में किया है, इस एनडीए की सरकार ने किया है, दुनिया जानता है कि सीबीआई से लेके रॉ से लेके एनआईए से लेके किस किस चीज का आपने ईडी से लेके हर चीज का आपने दुरुपयोग किया है।
और असल में असल में उस दिन जिस दिन एक घटना घट रही थी, आपकी पार्टी अलग थी नहीं और आप टीवी पर आते नहीं थे। हम लोगों ने हर मुद्दों पर इसी तरह की बातें रखी और हमारी पार्टी का सोच यही है।
तो संविधान और तीसरी बात, अहंकारी मत बनिए।
आपकी चूंकि पार्टी आज की आइडेंटिटी नहीं थी इसलिए आप चैनल पर नहीं बुलाए जाते थे।
जो आप कह रहे हैं कि मेरे पास विधायक नहीं है, अरे आप भी जीरो वाली सीट से आज 300 सीट पे आए हैं और वो वक्त भी आएगा जब महागठबंधन और यूपीए के लोग सत्ता में रहेंगे और आप लोग बाहर जाएंगे।
हालांकि आइडेंटिटी आज भी आपकी पार्टी का नहीं है, समाप्त हो चुका है। ये तो चैनल के मेहरबानी है कि आपको प्रतिपक्ष मान लेते हैं, वरना इनको बुलाना भी नहीं चाहिए और हम
इतने अहंकारी मत बनिए।
ठीक है, ले, लेकिन
लोग आपसे बहस भी
बिहार
यहां सत्ता का,
नहीं करना
की एक एक
माधव जी,
चाहेंगे
जनता को सवाल
माधव जी, माधव जी,
कि जनता
पूछने का अधिकार है।
नवल जी, ये
ने आपको रिजेक्ट कर दिया है।
लेकिन ये सत्ता का सवाल नहीं है, ये रिजेक्शन या एक्स नहीं नहीं एक्सेप्ट करने का या रिजेक्ट करने का सवाल नहीं है।
आप खाते कहीं हैं, गाते कहीं हैं, देखते कहीं हैं, चलते कहीं हैं, करते कुछ हैं और बताते कुछ हैं, उसी का सबक दिया है जनता ने, सफाया कर दिया, तब भी आप लोग थोड़ा सा भी लोक लज्जा लोकतंत्र में नहीं रखेंगे।
हम एक बार फिर से डॉक्टर जी, हाँ ठीक है, एक बार JDU के पास फिर से चलते हैं। डॉक्टर सुनील, चूंकि यह माना जाता है और कहा भी जाता है कि JDU हमेशा कहती है कि हम सर्वधर्म समभाव में विश्वास भी करते हैं, अगर बीजेपी से विपक्ष को ऐतराज है तो JDU ने अगर एक मुद्दा उठाया है तो चाहता विपक्ष तो इसे गंभीरता से ले सकता था। जो पश्चिम बंगाल कभी दुर्गा पूजा और दशहरा के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध था, वहां पर कहा जाता है कि ममता सरकार के आने के बाद से दशहरा मनाने तक पर पाबंदी लगा दी गई। उसके बावजूद विपक्ष को लग रहा है कि JDU का स्टैंड बीजेपी से प्रभावित या बीजेपी की तरफ से आ, आ, खड़ा किया हुआ स्टैंड है और उसे JDU समर्थन दे रही है।
देखिए, सवाल बीजेपी और JDU का नहीं है। संविधान में धर्मनिरपेक्षता अंकित है और वो कोई ऑप्शनल नहीं है, वो मैंडेटरी है। और हम धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है कि हर व्यक्ति अपनी अपनी आस्था को और अपने अपने धर्म को पालन करने के लिए स्वतंत्र है और दूसरे धर्म और आस्था पे भी इज्जत से देखने के लिए है।
बिल्कुल। हम्म
तो निश्चित ही सारे व्यक्ति धर्म को रखे और धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर जो राजनीतिक ठेकेदारी करते हैं उनका क्या हश्र हुआ इस चुनाव में आपने देखा है।
हम्म हम्म
जनता ने जनता ने जात की और धर्म की राजनीतिक ठेकेदारी करने वालों को उखाड़ फेंका है। इसलिए इसकी बात करना है, इसकी बात करना गलत है, धर्म की बात हम ना करें।
हम्म
लेकिन हाँ, चुनाव के लोभ से अगले आगामी विधानसभा के चुनाव के कारण ममता बनर्जी टोटली फेल कर रही हैं वहां कानून की व्यवस्था स्थापित रखने में। तो हमें लगता है कि कानून के प्रदत्त शक्तियों के मुताबिक केंद्र सरकार हस्तक्षेप करे और बंगाल में हिंसा अविलंब रोके कि किसी भी व्यक्ति की जान जाना, चाहे वो टीएमसी का कार्यकर्ता हो या बीजेपी का कार्यकर्ता हो।
हम्म। नहीं, एक एक सवाल विपक्ष से उठा है, एक सवाल विरोधी उठा रहे हैं इसको डॉक्टर सुनील, वो कह रहे हैं कि अगर ऐसा है तो केंद्र सरकार जो है वहां पर कोई एक्शन क्यों नहीं ले रही। मतलब साफ इनका इशारा राष्ट्रपति शासन की तरफ है। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर ये एनडीए की कोशिश है कि नहीं हम एक आम सहमति बनाएं इसके लिए पश्चिम बंगाल को लेकर, तो आप विपक्ष को कैसे कन्विंस करेंगे? क्योंकि विपक्ष तो मानने को राजी नहीं है। विपक्ष तो कह रहा है कि नहीं, आप जो है वो आपका जो भाव है वो द्वेषपूर्ण है, आपकी जो कोशिश है वो कहीं ना कहीं आपकी मंशा पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
अभिषेक जी, हम राजनीति से थोड़ा इतर होकर देखें तो आपको अगर स्मरण होगा कि अभी वहां के बंगाल के राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी जी ने सर्वदलीय बैठक बुलाई है कि सारे दल के नेता शीर्ष नेतृत्व वहां पहुंचे और अपने अपने कार्यकर्ताओं से अपील करें कि शांति बहाल करें।
जी।
तो देखिए, शांति बहाल होना लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है और ये चुनाव, आसन्न चुनाव को लेकर के ये चुनावी हिंसा फैलाना, और आप देख रहे हैं कि ममता बनर्जी पर पक्ष या परोक्ष रूप में उस हिंसा को समर्थन समर्थित करने के आरोप लग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमें लगता है कि मुख्यमंत्री ऐसे एक, एक, एक ऐसा पद है कि अगर उस पर आरोप लगे तो ये उचित नहीं है।
बिल्कुल।
केंद्र सरकार को कानून वहां पे बहाल करने के लिए जो आवश्यक कदम है वो उठाने चाहिए। और जो विपक्ष इस बात को जो मांग कर रहा है, तो हमें लगता है कि विपक्ष तो किसी और मानसिकता से मांग कर रहा है।
हम्म।
खुल करके केंद्र से क्यों नहीं विपक्ष कहता है कि वहां राष्ट्रपति शासन लागू करो? जब हम निर्दोष बिहारियों की जान जा रही है और बिहारी मूल के व्यक्तियों को वहां पे सताया जा रहा है, तो बिहार के नेता, बिहार के नेता अपने राजनीतिक हित के लिए वहां कर रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। माधव जी से इसका जवाब लेते हैं। माधव जी, माधव जी, चूंकि आपने इशारों में कार्रवाई की बात कह दी, लेकिन क्या आप ये चाहते हैं जानबूझकर कि बीजेपी की सरकार या एनडीए की सरकार राष्ट्रपति शासन लगाए और ममता बनर्जी पर शहादत, उनकी सरकार की शहादत का ठप्पा लगा के आप कह दें कि ममता बनर्जी को जानबूझकर शहीद कर दिया गया?
देखिए अभिषेक जी, अभिषेक जी, अभिषेक जी, अगर ये जो घटनाएं घट रही है वेस्ट बंगाल में, आज से नहीं पिछले पांच से छह महीने से घट रही है।
हम्म।
केंद्र सरकार के पास वो सारे पावर है। मैं कहता हूं जो मेरे JDU के प्रवक्ता बोल रहे हैं, एक मिनट, नहीं, जेडी, JDU प्रवक्ता जो बोल रहे हैं, सरकार अगर चाहती, अगर ये लोग कह रहे हैं कि ममता बनर्जी दोषी है, आपको एसआईटी बैठा लिए रहते, आप दूध का दूध पानी का पानी हो जाते कि किसका कितना इन्वॉल्वमेंट है।
पावर, किस पावर की बात आप कर रहे हैं? हम्म।
मैं कहता हूं एक तरफा नहीं हो रहा है, हो रही है घटना, हम लोग को भी दर्द है, ऐसा नहीं है कि हम लोग कहते हैं कि वेस्ट बंगाल में स्थिति बहुत अच्छी है।
नहीं नहीं, उन्होंने उन्होंने एक बात उठाई कि अगर आप बिहार को लेकर और उत्तर, जब जो भी उत्तर भारतीय हैं उनको लेकर आप सोच रहे हैं, तो क्यों नहीं बिहार को लेकर आपने स्टैंड लिया? क्यों नहीं बिहार का विपक्ष कह रहा है कि हां वहां राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए, आप मांग करें।
अरे मैं तो कहता हूं कि अगर बिहार के अस्मिता और बिहार के लोगों के साथ कोई भी खेलना चाहेगा, हम सब लोग इसके लिए एक साथ खड़े हैं।
लेकिन माधव जी, अगर की बात ही नहीं है ना, हो रहा है ये तो।
देखिए मैं कह रहा हूं ना कि उसका क्या हो रहा है, क्या वास्तविकता है, क्या ग्राउंड सिचुएशन है, वो तो केंद्र सरकार ही जांच कर सकती है, प्रदेश की सरकार जांच कर सकती है ना।
हम्म।
छह महीने में कोई रिपोर्ट आई है, आप बता दीजिए अभिषेक जी, आप इतनी बार ने रिपोर्टिंग किया।
मैं विपक्ष, विपक्ष नहीं नहीं, मैं मैं विपक्ष में ममता बनर्जी को भी मान रहा हूं और आपको भी मान रहा हूं। अगर विपक्ष में आप सब सहयोगी हैं और ममता बनर्जी वहां की मुख्यमंत्री कह रही हैं कि हम प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री नहीं मानते हैं, हम मानते हैं कि वो पूरे देश के होंगे, पश्चिम बंगाल के प्रधानमंत्री नहीं हैं। अब ऐसे में आप क्या उम्मीद करते हैं कि केंद्र सरकार क्या करे?
नहीं नहीं, इस तरह के, इस तरह, इस तरह के स्टेटमेंट का तो कोई भी मेरे जैसा पढ़े लिखे व्यक्ति कोई भी समर्थन नहीं करेगा। प्रधानमंत्री सबके मेरे लिए उतने ही सम्माननीय है, चाहे नीतीश जी भी मुख्यमंत्री हैं तो मेरे लिए भी मुख्यमंत्री हैं। एक हो सकता है सिद्धांत के रूप में हम दूसरे एक दूसरे का विरोध करते हो, लेकिन संवैधानिक पद है, उसको चाहिए।
बस यही सवाल है जो कि शायद अभी JDU उठा रही है कि पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर आप विरोधी हो सकते हैं।
मैं हमेशा इसको कहता हूं। नहीं नहीं, हाँ, लेकिन संवैधानिक पद है भाई, प्रधानमंत्री मैं कैसे कहूं मेरे प्रधानमंत्री नहीं है, सबके प्रधानमंत्री हैं, हम सबको आदर करना है, उसी को संविधान में सब व्याख्या किया गया है, वो बात नहीं है। मैं कह रहा हूं कि ये जो जो वेस्ट बंगाल की जो अभी स्थिति है उस स्थिति में दोनों ही पक्ष उतने ही जिम्मेदार हैं।
हम्म।
मैं खुले शब्दों में कहना चाहता हूं, बीजेपी के भी लोगों का उतना ही इन्वॉल्वमेंट है जितने जो है ममता बनर्जी के लोगों का इन्वॉल्वमेंट, उनके पार्टी के लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक तरफ से नहीं, ताली दोनों हाथ से यहां बज रही है। और यही है कि जो केंद्र सरकार है मूक दर्शक बना हुआ है। केंद्र सरकार पोलराइजेशन ऑफ वोट देख रहा है उसमें कि जितनी हिंसा होगी उतना फायदा बीजेपी को वहां मिलेगा।
ठीक है, नवल जी, नवल जी इसका जवाब दीजिए।
नहीं, इसका जवाब क्या है? अच्छा, राजनीति हम वोट के लिए ही करते हैं तो और कौन काम करेंगे?
नहीं नहीं, वोट के लिए करते हैं, लेकिन इनका कहना है कि वो जो वहां पर हिंसा भड़क रही है उसमें बीजेपी का भी उतना ही रोल है।
हम इन तमाम लोगों नहीं नहीं, ये लोग क्या कहेंगे, ये लोग ग्रसित होकर बात करें। हम वहां लोकतांत्रिक पद्धति से वेस्ट बंगाल को नियंत्रण करने के लिए सारे लोगों से सहमति चाहते हैं कि आप बताइए क्या किया जाए।
हम्म।
जो ये लोग कहेंगे वही सोचा जाएगा।
अरे
चूंकि
नहीं,
नवल जी, ना,
लोकतंत्र
मुझे यह बताइए कि नवल जी,
नवल जी,
में सबसे बड़ी बात है कि आपसी सहमति।
नवल जी, ये जो आरोप विपक्ष का है, क्या वाकई आप राष्ट्रपति शासन इसी वजह से नहीं लगा रहे हैं कि आपको लग रहा है कि उसका फायदा ममता बनर्जी उठा न ले जाएं? तो आपने भी छोड़ दिया है कि विधानसभा चुनाव तक होने देते हैं,
यार नहीं, ऐसे घटनाओं पर डायरेक्ट राष्ट्रपति शासन की बात हमारी पार्टी तो सोचती ही नहीं। हमारी पार्टी विचारधारा की पार्टी है।
लेकिन राष्ट्रपति शासन के लिए सबसे बड़ा आधार कानून व्यवस्था ही होती है, यह भी सच है।
ये कोई ये कोई प्राइवेट लिमिटेड परिवारों के प्राइवेट लिमिटेड पार्टी नहीं है, विचारों की पार्टी। इसलिए इसमें सवाल कहाँ आ गया प्रेसिडेंट रूल लगाने का?
हम्म
ऐसा तो हमारी पार्टी ने, हमारे पार्टी के किसी पदाधिकारी ने भी कभी कोई चर्चा नहीं किया हुआ। हम उसका नियंत्रण चाहते हैं लोकतांत्रिक तरीके से, वापसी
हम्म।
अरे नवल किशोर जी, बड़ी विनम्रता से कहता हूं, किस लोकतांत्रिक पद्धति की बात कर रहे हैं?
सहमति से, चाहे वो प्रतिपक्ष के लोग हों चाहे पक्ष के लोग हों।
पहले अपने एनडीए की मीटिंग कर लीजिए। साढ़े चार साल में एक तो एनडीए की मीटिंग नहीं हुई। अभी JDU के लोग हैं, आपके मंत्रिमंडल में सम्मिलित नहीं होते हैं, इफ्तार पार्टी में जाते हैं, आपके मंत्री बोलते हैं कि काश अगर वो नवरात्रा में भी इसी तरह फल फलहार खाते।
अब अब देखिए देखिए इसी इसी में चले गए। हम कहते हैं तो गुस्साते हैं, इसी में चले गए।
आप जो है लोकतांत्रिक तो लोकतंत्र की तो बात ही मत कीजिए।
ये खाली बात काटेंगे, ये बतकट्टी का वोट चाहते हैं, काम करने का नहीं, सहमति का नहीं।
आपने लोकतंत्र का कितना सम्मान किया, आप तो मुख्यमंत्री जी का भी सम्मान नहीं किए। उससे ज्यादा सम्मान तो हम विपक्ष के लोग कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी का।
गाल बजाएंगे और बतकट्टी करेंगे।
आपके केंद्रीय मंत्री जो कैबिनेट मंत्री हैं केंद्र में, वो खुलेआम ट्वीट कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के
थैली में जीरो, कुछ नहीं, लंबा लंबा बात, थैली में
चलिए, लेकिन
अगेंस्ट में।
कुछ नहीं, जीरो।
मतलब आप माधव जी यही चाहते हैं कि सरकार जो है वो सीधा राष्ट्रपति शासन लगा दे,
इसीलिए ये फ्लॉप कर गए।
देखिए, मैं कहता हूं सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कानून व्यवस्था, अगर केंद्र सरकार और प्रदेश की
और इनको बोलने की आदत है, सुनने की आदत
लेकिन वो आपसे सहयोग
सरकार।
नहीं है।
नहीं नहीं, मुझसे क्या सहयोग चाह रहे हैं?
चाहते हैं ना। वो कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि विपक्ष कहे, विपक्ष भी मांग करे इस चीज की, अगर आपको लगता है तो।
अरे अभिषेक जी, अभिषेक जी, ये नाट, मैं कह रहा हूं ना, ये सब लोकतांत्रिक जिसकी प्रक्रिया की जो बात कर रहे हैं, मैं तो कहता हूं कि अगर नवल किशोर जी मेरे बड़े भाई हैं, बता दीजिए कि एनडीए में कितने घटक दल हैं, और अगर 10 से 12 अगर घटक दल का नाम बता दीजिए तो मैं समझ जाऊंगा आप कितने बड़े नेता हैं।
अरे हमारे एक एक घटक दल से आपके तरह नहीं है कि चार को
तो मत बोलिए,
चलिए ठीक
घटक दल
लोकतांत्रिक तो कुछ है ही नहीं
है, लेकिन मुझे
मिलकर
एनडीए में।
लगता है कि पश्चिम बंगाल एक ऐसा मुद्दा है जिस पर सियासत नहीं होनी चाहिए और वहां पर जैसे भी हो कानून व्यवस्था की स्थिति सुधरनी चाहिए।
टिकट बांटे और चारों अदला अदली बेचे में लग गया, सब सीट गायब। अरे बताइए तो ये, ये इनका चार गो के घटक था कि पूरा चुनाव तक टिकटें बेच रहे थे।
नवल जी, नवल जी, नवल जी, कुल मिलाकर देखिए यह है कि JDU ने JDU ने केंद्र से भी मांग की है कि वहां पर हालात सुधारने के लिए जो जरूरी कदम है आप उठाएं। और मुझे लगता है कि ये कम से कम, ये तो कम से कम अच्छी बात है कि आपके सहयोगी आपके साथ मजबूती से खड़े हैं, ये बड़ी बात है। विपक्ष तो विरोध करेगा आपका।
हमारे सहयोग हम हमारे सहयोगी ही नहीं खड़ा है, हमारे सहयोगी के इर्द गिर्द जो नजर लगा के देख रहे हैं वह भी खड़ा होना पड़ेगा।
हम्म जी चलिए
देश के सवाल पर, देश की अस्मिता के सवाल पर, संघीय ढांचा के सवाल पर, भारत के संविधान के सवाल पर एक होना ही होगा, वरना इसी तरह।
चलिए ठीक है, हम सब चाहते हैं कि बिहार की अस्मिता की जहां बात आए वहां सब एकजुट हो और पश्चिम बंगाल के हालात पर नियंत्रण हो। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। माधवानंद जी, डॉक्टर सुनील नवल जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बात बेबाक में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Zee Bihar Jharkhand के साथ। नमस्कार।